सर्दियों में हमें हमेशा ऐसी चीज़ें खानी चाहिए जो हमें ताकत दे, हड्डियों को मजबूत बनाए, गर्माहट दे। इसीलिए आज मैं आपके लिए एक laddoo लेकर आई हूँ जो स्वाद और सेहत से भरपूर है। एक laddoo खा लेंगे ना डेली तो ताकत आ जाएगी, चाहे बच्चे हों, चाहे बड़े हों, चाहे बुज़ुर्ग हों। तो चलिए फिर फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं।
यहाँ हमने कढ़ाई ली है जिसमें दो से तीन चम्मच हम घी डालेंगे। घी को गर्म होने देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे गोंद। 50 ग्राम मैंने गोंद लिया है, आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा सा गोंद हम इसमें डालेंगे, सारा एक साथ नहीं भूनना है। तो आधा हमने अभी डाल दिया है, एकदम लो फ्लेम पर हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। तब तक इसे पकाना है जब तक ये एकदम फूल नहीं जाता, क्रिस्पी नहीं हो जाता, अंदर तक सिक नहीं जाता। इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा, हल्का हल्का ब्राउन हो जाएगा, उस टाइम हम इसे बाहर निकाल देंगे। बाकी का गोंद भी हमने सेक लिया है अच्छे से, इसे भी अब हम बाहर निकाल देंगे। फ्लेम अभी भी लो पर है। अब इसमें हमने वन फोर्थ कप काजू डाल दिए हैं। काजू को भी अच्छे से लगातार चलाते हुए भून लेंगे। काजू बहुत जल्दी भुन जाते हैं, पंद्रह से बीस सेकंड लगेंगे। हल्का हल्का ब्राउनिश कलर इन पर आ जाएगा, उस टाइम पर हम इन्हें भी बाहर निकाल देंगे। अब वन फोर्थ कप यानी एक चौथाई कप यहाँ पर मैंने अखरोट लिए हैं। इसे भी पंद्रह बीस सेकंड के लिए ही हमें भूनना है। ये भी जल्दी भूनकर तैयार हो जाते हैं। ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और जितने लेने हैं, जो भी लेने हैं वो आप ले सकते हैं। वन फोर्थ कप यानी एक चौथाई कप हमने यहाँ पर बादाम लिया है। बादाम को एक से डेढ़ मिनट तक हमने अच्छे से भूना है, लगातार चलाया है। फ्लेम इस पूरे प्रोसेस में लो पर रहेगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब कढ़ाई को हमने क्लीन कर दिया है और उसमें एक बड़ा चम्मच हम घी का डाल रहे हैं। अब लो फ्लेम पर हमने यहाँ पर चार चम्मच मेलन सीड्स, जिसे खरबूजे के बीज भी कहा जाता है, इन्हें हम अच्छे से एक मिनट तक रोस्ट करेंगे। लगभग एक डेढ़ मिनट में ये अच्छे से फूल जाते हैं और चटकने भी लग जाते हैं। जैसे ये फूल जाएं, चटकने की आवाज़ आए, इन्हें भी बाहर निकाल देंगे और साइड में रख देंगे। अब सेम कढ़ाई में हम डाल रहे हैं यहाँ पर एक कप घी। टोटल जो घी का हमने यूज़ किया है, आप मान लीजिए 200 से 250 ग्राम हमने घी का इस्तेमाल किया है। घी जैसे ही ये मेल्ट हो जाएगा, हम इसमें डाल देंगे गेहूं का आटा। दो कप हमने यहाँ पर गेहूं का आटा लिया है, यानी जितना हम घी ले रहे हैं उसका डबल हमें आटा लेना है। अब आटे को एकदम लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हमें भूनना है।
शुरुआत में आपको लगेगा कि आटे ने पूरा घी पी लिया है, एकदम सूखा सूखा लगेगा आपको, लेकिन जैसे जैसे आप इसे भूनते रहेंगे वैसे वैसे ये घी रिलीज़ करता रहेगा, एकदम लाइट हो जाएगा, एकदम एयरी हो जाएगा। और हमें इसे तब तक भूनना है जब तक ये डार्क ब्राउन कलर का नहीं हो जाता। तो आप देखिए ये एकदम हल्का हल्का ब्राउन होना शुरू हो गया है, हल्का हल्का कलर इसका चेंज होना शुरू हो गया है। जब आपको लगे बस दो तीन मिनट में काम आपका हो जाएगा, उस टाइम पर हम गोंद जो हमने पहले सेक कर रखी थी उसे मिक्सी में दरदरा पीस लेंगे। यानी मिक्सी को एक बार चलाना है दो तीन सेकंड के लिए, तो गोंद जो है वो पिस जाएगा। गोंद को इस टाइम पर हम मिला देंगे आटे के अंदर, ताकि बाय चांस अगर ये अंदर से अच्छे से नहीं सिका होगा तो आटे के साथ गोंद और अच्छे से सिक जाएगा। गोंद और आटे को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें दो चम्मच खसखस के डाल देंगे। खसखस जिसे पॉपी सीड्स या पोस्त दाना भी कहते हैं। अच्छे से इसे भी लगातार चलाते रहेंगे। ध्यान रखिएगा तब तक इसे चलाना है जब तक आपको इस तरीके का डार्क ब्राउन कलर नहीं मिल जाता। जैसे ही आपको ये डार्क ब्राउन कलर मिल जाएगा, गैस को बंद कर देंगे और इसे किसी परात में या बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। 10 से 15 मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। अब जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक जो ड्राई फ्रूट्स हमने रोस्ट करके रखे थे उन्हें भी हम पीस लेते हैं। तो काजू, अखरोट, साथ ही बादाम और इसके साथ ही खरबूजे के बीज, ये सारी चीज़ें हम एक साथ ब्लेंडिंग जार में डाल देंगे और सबको हमें दरदरा पीसना है। यानी कि जो ये नट्स हैं इनके जो चंक्स हैं वो मुंह में आने चाहिए जब हम पिन्नियाँ खाएं, तो इसलिए पूरा पाउडर नहीं बनाना है, दरदरा ही पीसना है। जैसे ही ये हो जाएगा इसमें 20-25 मैं किशमिश डाल रही हूँ। इसके साथ ही इलायची का पाउडर मैंने लिया है, 8-10 इलायची को कूट कर, और दो छोटे चम्मच मैं यहाँ पर सौंठ का पाउडर, जिसे ड्राई जिंजर पाउडर कहा जाता है, वो मिक्स कर रही हूँ। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिला लेंगे, बढ़िया तरीके से मिक्स कर देंगे। जैसा कि मैंने पहले कहा, ड्राई फ्रूट्स आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल हो वो आप डालिए, जैसा आपको ठीक लगे आप वैसा इसमें अपने हिसाब से चीज़ें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे ही ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी, मिक्सचर भी काफ़ी हद तक ठंडा हो गया है। मैं इसमें डाल रही हूँ बूरा, जिसे तगार भी कहा जाता है। आप इसकी जगह गुड़ भी डाल सकते हैं, आप इसकी जगह जो चीनी होती है उसको पीस कर भी डाल सकते हैं। जैसा आपको ठीक लगे आप बिल्कुल वैसा बना सकते हैं। एक कप मैंने यहाँ पर बूरा डाला है, मैं बीच में टेस्ट करके देखूँगी, अगर मुझे लगेगा तो मैं थोड़ा और डालूँगी। फ़िलहाल मैं इसमें एक कप ही डाल रही हूँ।
तो अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे। अगर कुछ लम्स आ रहे हैं तो उसे भी तोड़ते रहेंगे और जैसे ये मिक्स हो जाएगा इसका थोड़ा-थोड़ा सा पोर्शन लेकर हम इसकी पिन्नियाँ बनाएंगे। आप चाहें तो जो प्रॉपर पिन्नियों का शेप होता है जिसमें उंगलियों के निशान भी होते हैं वैसा भी बना सकते हैं, या फिर ऐसे लड्डू का शेप भी दे सकते हैं। मैं इसे गार्निश कर रही हूँ काजू से। आप इसे सिंपल भी रख सकते हैं या बादाम से भी आप इसे गार्निश कर सकते हैं। एक और मैं आपको बनाकर दिखा देती हूँ। देखिए इस तरीके से हमें गोल गोल एकदम जैसे लड्डू बांधते हैं बिल्कुल वैसे ही बांधना है और ऊपर से आपको इस तरीके से गार्निश करना है। स्वाद और सेहत से भरपूर इस पिन्नी को इन सर्दियों में आप ज़रूर से ट्राई कीजिए और कैसी लगी है रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइए। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्द ही मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।